हाय दोस्तों, नमस्ते। दोस्तों, मैं मेरी यूट्यूब चैनल Alpesh Gardenig में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये जो allamanda की बेल है आप देख रहे हो, इनकी मैं आज कटाई करूँगा क्योंकि ये ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ चुकी है और फूल भी काफ़ी कम हो चुके हैं, इसी के कारण मैं आज इसकी कटाई कर दूँगा। और दोस्तों, allamanda की कटाई हो चुकी है, अब इस तरह से दिख रही है। अब ये तो काफ़ी स्पीड में बढ़ती है इसलिए हो जाएगी। और दोस्तों देख सकते हो आप, कटाई के सात दिन हो चुके हैं, एक हफ्ता, और एक हफ्ते में ही काफ़ी अच्छी तरह से नई कोपने आपको दिख रही है, नई डालियाँ। और एक बात दोस्तों, allamanda की कटाई आप कोई भी सीज़न में, सर्दी गर्मी या बारिश, कोई भी सीज़न में आप आराम से कर सकते हो। दोस्तों मैंने कहा था ना, allamanda काफ़ी स्पीड में बढ़ती है, आप देख सकते हो ये कितनी बड़ी है। ये सिर्फ दो हफ्ते हो चुके हैं, चौदह दिन। और दोस्तों चौदह दिनों में ही काफ़ी घनी हो चुकी है, देख सकते हो आप। और इनके अंदर मैंने कोई फर्टिलाइज़र अभी तक यूज़ किया हुआ नहीं है। दोस्तों देख सकते हो आप, डेढ़ महीना हो चुका है और काफ़ी खूबसूरत फूल दिख रहे हैं और काफ़ी घनी हो चुकी है। दोस्तों इसी की तरह ये स्पीड में बढ़ती ही रहती है। दोस्तों इन बेल को देख के आप सोचने लगोगे कि इतने सारे घने फूल, कोई ऐसा फर्टिलाइज़र आपने यूज़ किया होगा जिसके कारण ही इतना अच्छा रिजल्ट आप लोगों को मिला। तो दोस्तों मैं सही में यकीन आप मेरा करोगे कि मैंने कोई भी ऐसा फर्टिलाइज़र अभी तक यूज़ किया हुआ ही नहीं है इस बेल के अंदर। कोई भी cutting cutting से लेकर अब तक मैंने कोई भी फर्टिलाइज़र यूज़ किया हुआ नहीं है। हफ्ते में एक बार सिर्फ पानी दे दे रहा हूँ और ये फुल सनलाइट के अंदर है, आप देख सकते हो ऊपर से भी। दोस्तों अगर आपने allamanda की बेल गमले में लगाई हो तो गमले में तो आपको खाद देना ही पड़ेगा। खाद और फर्टिलाइज़र कोई भी, यानी कि एन पी के, डी ए पी या तो फिर कंपोस्ट खाद आपको हर महीने देना होगा, तो ही अच्छी तरह से रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों allamanda के ऊपर फूल कम हो जाए और डालियाँ पुरानी हो जाए तो तुरंत ही इसे कटाई कर दीजिए, जैसा मैंने आपको वीडियो में दिखाया, तो ही आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। रेगुलर ही कटाई करते रहे। तो चले दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट कर देना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि गार्डन से रिलेटेड वीडियो आप सारे दोस्तों के साथ शेयर कर सकूँ। मिलेंगे ऐसे ही गार्डन से रिलेटेड नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।